जय हिंद। एक नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा, नहीं तो इस वीडियो की जो जानकारी है वो आप लोग मिस कर देंगे। तो दोस्तों, बिना देरी किए हुए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मैलानी सागर रेलवे रूट पर सीआरएस इंस्पेक्शन हो जाने के बाद इज्जत नगर मंडल ने रेलवे बोर्ड को पत्र बना के भेजा था। उस पत्र में ये दिया हुआ था कि दोस्तों, मैलानी सागर रेलवे रूट पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है और इसका सीआरएस स्पीड ट्रायल भी किया जा चुका है, तो अब इस पर ट्रेनें चलाई जाएं। ये जो पत्र है दोस्तों, ये पत्र 24 जून 2022 को भेजा गया था। तो दोस्तों, इस पत्र का जो रिप्लाई है वो रेलवे बोर्ड ने 26 अक्टूबर 2023 को दिया है। उस पत्र में साफ-साफ ये दिया हुआ है कि जो रेलवे बोर्ड के पास ये पत्र भेजा गया था, उस पत्र पर रेलवे बोर्ड ने मंजूरी दे दी है, यानी कि हरी झंडी दे दी है। अब दोस्तों, मैलानी सागर रेल प्रखंड पर एक जोड़ी ट्रेन चलाई जाएगी, ये पत्र में दोस्तों दिया हुआ है। तो इसकी पूरी डिटेल के साथ हम आप सभी को जानकारी देते हैं। दोस्तों, पत्र में साफ-साफ ये लिखा हुआ है कि जो जीरो पचास छियासी लखनऊ जंक्शन से मैलानी के बीच में पैसेंजर ट्रेन चलती है, इसका जो विस्तार है वो मैलानी से आगे शाहगढ़ तक कर दिया जाएगा। दोस्तों, ये जो जानकारी मैं आप सभी को बता रहा हूँ ये पूरी तरीके से कंफर्म है। और आप सभी को दोस्तों बता दूं, दीपावली से पहले एक ट्रेन शाहगढ़ तक चलने लगेगी, ये मेरा आप सभी से वादा है। दोस्तों, आप सभी को अब इसकी जो टाइमिंग है वो बता देते हैं। टाइमिंग भी दोस्तों रेलवे बोर्ड की तरफ से निकल के आ गई है। तो दोस्तों, ये जो ट्रेन है जीरो पचास पचासी जो कि लखनऊ से मैलानी के बीच में चलती है, ये ट्रेन दोस्तों लखनऊ जंक्शन से छः बजकर बीस मिनट पर चलेगी और मैलानी जंक्शन रेलवे स्टेशन पर बारह पच्चीस पर पहुंच जाएगी। उसके बाद दोस्तों यही ट्रेन बारह तीस पर मैलानी से डिपार्ट करेगी और पूरनपुर रेलवे स्टेशन पर एक बजकर उन्नीस मिनट पर पहुंच जाएगी। फिर दोस्तों पूरनपुर रेलवे स्टेशन पर पाँच मिनट रुकने के बाद एक चौबीस पे पूरनपुर से डिपार्ट करेगी और शाहगढ़ एक बजकर पचपन मिनट पर पहुंच जाएगी। फिर दोस्तों शाहगढ़ रेलवे स्टेशन पर ये पैंतीस मिनट रुकेगी। उसके बाद शाहगढ़ से दो बजकर तीस मिनट पर रवाना होगी और पूरनपुर रेलवे स्टेशन पर दो बजकर पचास मिनट पर पहुंच जाएगी। फिर पूरनपुर रेलवे स्टेशन पर इस ट्रेन का पाँच मिनट का ठहराव होगा। उसके बाद पूरनपुर से यही ट्रेन दो पचपन पर डिपार्ट करेगी और मैलानी तीन बजकर पचपन मिनट पर पहुंच जाएगी। मैलानी में दोस्तों इसका पाँच मिनट का ठहराव होगा। फिर मैलानी जंक्शन रेलवे स्टेशन से ये ट्रेन चार बजे डिपार्ट करेगी और लखनऊ जंक्शन रेलवे स्टेशन रात आठ बजकर पचास मिनट पर पहुंच जाएगी। तो दोस्तों ये इसकी टाइमिंग है, आप लोग नोट कर लीजिएगा। पूरी तरीके से कंफर्म हो चुका है, एक जोड़ी ट्रेन मैलानी शाहगढ़ वासियों को दीपावली से पहले मिल जाएगी। दोस्तों, अब मैं आप सभी को बता दूं कि रेलवे बोर्ड की तरफ से ये जो नोटिफिकेशन है ये अब तक क्यों नहीं आ पाया, क्यों लेट लतीफ़ी हुई। तो दोस्तों, इसका एक यही कारण है कि जो इज्जत नगर मंडल है वो दोस्तों मैलानी शाहगढ़ रेलवे रूट पर रेल विद्युतीकरण पूरा हो जाने के बाद ही चलाना चाहता था। तो दोस्तों वही हुआ, आप लोग देख सकते हैं जैसे ही मैलानी शाहगढ़ रेलवे रूट पर सीआरएस और जो पीसीसी इंस्पेक्शन है सफल रहा, उसके एक डेढ़ महीने बाद जो रेलवे बोर्ड की तरफ से नोटिफिकेशन है ट्रेन संचालन का वो आ चुका है। तो उस नोटिफिकेशन को मैंने वीडियो के लास्ट में लगा दिया है, आप लोग उसको रोक करके पढ़ सकते हैं। दोस्तों, मैलानी शाहगढ़ वासी काफ़ी लंबे समय से मांग कर रहे थे, तो उनकी मांग अब पूरी हो चुकी है। बस दोस्तों डेट आना बाकी है कि जिस तारीख को इस ट्रेन का उद्घाटन किया जाएगा। जैसे ही डेट आएगी तो उसकी जानकारी हम आप सभी को देंगे। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।